फ्रेंड्स, आज हम आफ्टर डिलीवरी खाए जाने वाले गुड़ गोंद सोंठ के लड्डू बनाएँगे। बहुत ही टेस्टी क्विक रेसिपी है। चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं।
लड्डू बनाने के लिए हमने 200 ग्राम मखाने लिए हैं। 250 ग्राम हमने काजुओं को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और यहाँ हमने डेढ़ सौ ग्राम बादाम लिए, जिसे बारीक बारीक काट लिया है। आधा किलो हमने खोपरा लिया है, जिसे हमने बारीक कद्दूकस कर लिया है। यहाँ हमने डेढ़ सौ ग्राम अखरोट लिए हैं, जिन्हें हमने छोटे टुकड़ों में काट कर लिया है। और यहाँ हमने डेढ़ किलो गुड़ लिया है। पचास ग्राम हमने सोंठ पाउडर लिया है। पचास ग्राम हमने गोंद लिया है। और ढाई सौ ग्राम छुआरों को हमने बारीक टुकड़ों में काट कर ही लिया है। पचास ग्राम हमने यहाँ हल्दी ली है। और यहाँ हमने पचास ग्राम का पैकेट लिया है बत्तीसे का, जिसमें से हमें पच्चीस ग्राम डालना है। ये कमर दर्द, पैर दर्द, जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। और दो चम्मच हमने यहाँ कमर कस लिया है। ये जोड़ों के दर्द, कमर दर्द के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। और यहाँ मैंने 200 ग्राम का अशोक घी का पैकेट लिया है। हम इससे लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे। कढ़ाई को गरम पे चढ़ा दिया है। दो चम्मच हम इसमें घी डालेंगे। घी को गर्म होने देंगे। इसमें हम आधा गोंद डाल देंगे। पूरा गोंद फ्राई नहीं करेंगे, आधा आधा करके करेंगे। और गैस की फ्लेम हम स्लो कर देंगे ताकि ये अच्छे से अंदर तक कुक हो जाएँ, वरना ये ऊपर से फूल जाते हैं और अंदर से कच्चे रह जाते हैं, इसलिए हम इसे स्लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। इसे हम निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए घी में भी हम बाकी पूरे गोंद डाल देंगे। ये भी फ्राई हो गए हैं, इसे भी हम निकाल लेंगे। गोंद अच्छे से फ्राई हुए हैं, अंदर तक ये अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। अब उसी कढ़ाई में एक चम्मच और घी डालेंगे, इसमें हम सारे मखाने डाल देंगे और चमचे से हिलाते हुए अच्छे से हम इसे फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम हम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे और ये अच्छे से क्रिस्पी होने के बाद हम इसे निकाल लेंगे। ये अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं। यहाँ मैं आपको चेक कर कर दिखाऊंगी। ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से हमारे मखाने भी क्रिस्पी हो गए हैं। हमें इसी तरह से करना है और जैसे ही ये दोनों चीज़ें ठंडी हो जाती हैं, मखाने और गोंद, तो हम इनको ग्राइंड कर लेंगे दरदरा सा। अब इसी कढ़ाई में डेढ़ चमचा घी डालेंगे। इसमें हम डाल देंगे छुआरे, काजू, बादाम, अखरोट, चारों चीज़ों को डाल के अच्छे से दो से तीन मिनट तक हम इसे फ्राई कर लेंगे जब तक इसकी नमी दूर नहीं हो जाती है। और इस टाइम हम गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो रखेंगे, स्लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे जब तक हम मखाने और गोंद को फ्राई कर लेते हैं। मखाने और गोंद को हमने ग्राइंड कर लिया है। हमने इसे दरदरा सा ही ग्राइंड करा है क्योंकि लड्डू बनाते हुए ये दिखाई देते हुए बहुत ही अच्छे लगते हैं। अब यहाँ हमारी चारों चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई हैं और बहुत ही अच्छा इसमें कलर आ गया है। अब हम इन्हें भी सारी चीज़ों को निकाल लेंगे।
हमने सारी चीज़ें एक ही बर्तन में निकाल लिया है और ये बहुत अच्छे से फ्राई हुआ है, बहुत ही अच्छा इसका कलर आया है। उसी कढ़ाई में एक चमचा घी डाल के हम सूखे नारियल को डाल देंगे और अच्छे से इसका कलर चेंज होने तक इसे भी हम फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट तक। गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। कलर चेंज होने लगा है। अब हम इसे भी निकाल लेंगे और सारी चीज़ों को एक ही बर्तन में इकट्ठा कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं सारी चीज़ें हमारी इसी में इकट्ठा हो गई हैं, बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब उसी कढ़ाई में हम घी डालेंगे और इसमें हम डालेंगे सौंठ, बत्तीसा। बत्तीसे को हम आधा ही पैकेट डालेंगे, पूरा पैकेट नहीं डालेंगे। ये ये आप देख सकते हैं हमने आधा पैकेट रोक लिया है इसका, बस हमने इसका आधा ही पैकेट का यूज़ करा है। हल्दी भी डाल देंगे इसमें पूरी पचास ग्राम हल्दी। और यहाँ हमने कमर कस लिया है, ये भी डाल देंगे। और चारों चीज़ों को अच्छे से हम स्लो फ्लेम रखते हुए पकाएंगे। इसमें मुझे कुछ घी कम लग रहा है तो मैं इसमें तीन टेबल स्पून और घी ऐड कर दूँगी। और इसे अच्छे से हम मिक्स करते हुए पका लेंगे। आप ये देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है और बहुत अच्छे से ये पक गया है। हम इसको निकाल लेंगे और इसी एक बड़े बर्तन में हमने सारी चीज़ों को निकाल लिया है। अब उसी कढ़ाई में चार बड़े चम्मच हम घी डालेंगे। घी को गर्म होने देंगे। इसमें हम आधा किलो आटा डालेंगे। आटा की क्वांटिटी आप थोड़ी बढ़ा भी सकते हैं या कम भी कर सकते हैं। हमने इसमें आधा किलो ही आटा लिया है और अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। इसमें जितने भी लम्स आ रहे हैं हम इसे सारे चमचे से चलाते हुए सारे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हमें अच्छा सा कलर आने तक इसी तरह स्लो फ्लेम पर भून लेना है। गैस की फ्लेम हम हाई नहीं करेंगे वरना आटा इससे लग जाएगा। अब हम अच्छे से चलाते हुए इसे भूनेंगे। आप देख सकते हैं हमें भूनते हुए दस मिनट हो गए हैं और अच्छा कलर आ गया है। अब हम आटे को भी उसी बर्तन में निकाल लेंगे। ये आप देख सकते हैं सारी चीज़ों को हमने एक ही बर्तन में निकाल लिया है। यहाँ हमने एक कढ़ाई में गुड़ डाल दिया है। गुड़ हमने डेढ़ किलो लिया है। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए। आप गुड़ को तोड़कर भी डाल सकते हैं। मैंने इसे बड़े बड़े टुकड़ों में ही डाला है। अब आप यहाँ देख सकते हैं गुड़ मेल्ट होना शुरू हो गया है। गैस की फ्लेम हमने मीडियम टू हाई रखी है। इसे हम चमचे से चलाते रहेंगे। गुड़ को हम मेल्ट होने के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसी तरह छोड़ेंगे जब तक हमारा जितना भी मिक्सचर है सारा हम एक बड़े पतीले में निकाल लेंगे, क्योंकि हमें लड्डू बनाते हुए प्रॉब्लम होगी तो हम इसे एक बड़े पतीले में निकाल लेंगे। यहाँ हम एक बड़ा पतीला लेंगे और सारे मिक्सचर को आहिस्ता से इसमें डाल देंगे।
सारी चीज़ों को हम अच्छे से इसी में ही मिक्स कर लेंगे। अच्छे से चमचे से चलाते हुए ऊपर नीचे कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब यहाँ सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। यहाँ हमारी गुड़ की चाशनी भी बनके तैयार है। हम यहाँ चेक कर कर देखेंगे। ये आप देख सकते हैं इसमें एक तार बन रहा है, इसका मतलब है हमारी चाशनी बनकर तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अब हम मिक्सचर के पतीले में एक स्ट्रेनर लेंगे और इसको हम छान लेंगे। गुड़ में अक्सर इम्प्योरिटीज़ निकलती है तो इसको छानना ज़रूरी होता है, वरना लड्डू खाने में अक्सर कंकर वगैरह आ जाता है तो वो गुड़ की वजह से ही आता है। अब अच्छे से हम सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे गुड़ की चाशनी में, अच्छे से चमचे से चलाते हुए। ये आप देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम लड्डू बनाना शुरू करेंगे। अब हम हथेली पे अच्छे से ऑयल लगा लेंगे, घी लगा लें आप या ऑयल लगा लें, जैसा आपका मन हो। और एक एक थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेते जाएंगे और लड्डू को अच्छे से हल्के हाथों से दबाते हुए इस तरह से लड्डू बना लेंगे। ये आप देख सकते हैं ये लड्डू बहुत ही इजीली बन जाता है। अब इसी तरह से एक दूसरा भी लड्डू बनाकर दिखाएंगे आपको। ये हमारा दूसरा भी लड्डू बनकर तैयार है। लड्डू का साइज़ आप बड़ा छोटा जैसा चाहें आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। यहाँ मैंने मीडियम साइज़ के ही लड्डू बनाए हैं, मैं बाकी के इसी तरह से ही तैयार कर लूँगी। लड्डू बनकर तैयार हैं। ये आफ्टर डिलीवरी बहुत ही फ़ायदेमंद लड्डू हैं। आपको कमर दर्द हो या जोड़ों का दर्द हो, आपको सर दर्द हो, जो भी प्रॉब्लम हो, इससे सारी प्रॉब्लम दूर होती है। ये कमज़ोरी को भी दूर करता है। इस लड्डू के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं क्योंकि हमने इसमें गुड़, गोंद, सोंठ, कमरकस, बत्तीसा सारी चीज़ों का यूज़ करा है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद लड्डू होते हैं। आप इस विंटर्स इस लड्डू को ज़रूर बनाएं, आप ख़ुद देखेंगे ये बहुत ही कमाल के लड्डू होते हैं। आप एक एक लड्डू सुबह शाम दूध या चाय के साथ लें, आपको बहुत ही इससे फ़ायदा होगा। इस लड्डू का सेवन सभी कर सकते हैं क्योंकि बहुत ही ताकतवर लड्डू हैं ये। अगर आपको मेरी ये ताकतवर लड्डू की रेसिपी पसंद आई हो तो please like ज़रूर करें। अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं करा हो तो वन टाइम subscribe ज़रूर करें। फैमिली और फ्रेंड्स में भी ज़रूर share करें। फेसबुक पेज पर भी आप मुझे like फॉलो ज़रूर करें। comment में बताना ना भूलें आपको मेरी ताकतवर लड्डू की रेसिपी कैसी लगी।